Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने जाएंगे passport Related Query से लेकर। तो बहुत सारे लोगों की क्वेरी है कि जिन्होंने passport Covid 19 से पहले अप्लाई किया था एग्जैक्ट, लेकिन कोविड 19 आने की वजह से उनकी अपॉइंटमेंट नहीं हो पाई थी, तो उसमें उस कंडीशन में अब क्या किया जाए, कैसे होगा ये सब कुछ। देखिए, मैंने अभी पासपोर्ट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन कर लीजिए। ये देखिए, ये मैंने ऑफिशियल साइट ओपन की है। उन्होंने बोल दिया है कि जो भी ऑपरेशन थे वो हमने अब रिज्यूम कर दिए हैं। मतलब जितने भी पासपोर्ट सर्विस थे, देखिए जो कुछ ऑरेंज एरियाज थे उन्होंने सर्विस पहले ही वहाँ पे स्टार्ट कर दी थी, लेकिन जो रेड जोन थे वहाँ पे अभी भी सर्विस स्टार्ट नहीं हुई है। कहने की बातें हैं कि कुछ जगह सर्विस स्टार्ट हुई है और कुछ जगह नहीं हुई है, तो वो आपकी सिटी पे डिपेंड करेगा, वो आपको खुद पता करना होगा कि आपके वहाँ सर्विस स्टार्ट हुई है या नहीं हुई। सो, सबसे पहला क्वेश्चन ये आ रहा है कि कई लोगों ने पासपोर्ट अप्लाई कर दिया था, उनकी पुलिस वेरिफिकेशन भी हो गई थी, अपॉइंटमेंट सब कुछ क्लियर हो चुका था, लेकिन पासपोर्ट का वो भी आ गया है मैसेज कि हमारा डिस्पैच हो चुका है, लेकिन उनके घर तक पासपोर्ट नहीं पहुंचा है। तो सबसे पहले क्वेश्चन का आंसर ये है, जिनका पासपोर्ट घर नहीं पहुंचा है तो आप उस बात को लेकर टेंशन मत लीजिए, आपका पासपोर्ट घर पहुंच जाएगा। जैसे ही उनकी सर्विस एक्टिवेट होंगी वहां से आपके पास मैसेज फिर दोबारा से आएगा और आपके पास पासपोर्ट घर पहुंच जाएगा। तो इस बारे में आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये सबसे क्लियर आंसर है। इससे रिलेटेड अगर आपका और कोई क्वेश्चन है तो आप बताइए। अगर वहाँ पे मैसेज दे दिया है, वो पा-, पासपोर्ट ऑफिस की वजह से ही सब कुछ हो रहा है। जो, जो सर्विसेज होती हैं गवर्नमेंट की वो ओपन नहीं हो पाई हैं कुछ, जिसकी वजह से आपके पास डिलीवर नहीं हो पा रहा, क्योंकि कुरियर सर्विस कुछ एक्टिवेट नहीं है अभी, जिसकी वजह से ये नहीं हो पा रहा। सेकंड क्वेश्चन हमारा पासपोर्ट से रिलेटेड ये है कि जिन लोगों ने पासपोर्ट अप्लाई किया था उनकी अपॉइंटमेंट डेट कोविड 19 में आ गई थी, लेकिन जिसकी वजह से पासपोर्ट ऑफिस बंद हो गए थे। अब उनका क्वेश्चन ये है कि हमने तो पेमेंट कर दी है। तो मैं आपको ये बात बताना चाहूँगी, जिन्होंने भी पासपोर्ट से रिलेटेड पेमेंट की थी उसके बाद जो एक साल तक आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। मतलब सपोज कीजिए आपने फिफ्टींथ मार्च को आपने पासपोर्ट के लिए अप्लाई किया, आपकी अपॉइंटमेंट रही ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट को, लेकिन उस टाइम कोविड 19 की वजह से कई पासपोर्ट ऑफिस ओपन नहीं हो पाए थे, जिसकी वजह से आपको करना क्या हुआ कि आप नहीं जा पाए। तो इसकी वजह से जो आपकी अपॉइंटमेंट है वो रीशेड्यूल हो जाएगी। अब जैसे ही लॉकडाउन ओपन होगा उसके बाद आप अपनी रीशेड्यूल कर सकते हैं जो भी अपॉइंटमेंट है। देखिए यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है, applicant are requested to reschedule their appointment to avail their services. और उन्होंने साफ-साफ बोल दिया है कि आपकी अपॉइंटमेंट फिर दोबारा रीशेड्यूल हो जाएगी और एक साल तक डेट तक वैसे भी रहता है, ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपके पैसे वेस्ट नहीं होने वाले, आप जाके वहाँ पे अपना अपॉइंटमेंट को क्लियर कर सकते हैं। और एप्लीकेंट को उन्होंने वैसे एडवाइस दी है कि आप वियर मास्क डाल के जाएं, सैनिटाइज़र को कैरी करके जाएं और आरोग्य सेतु ऐप को भी डाउनलोड करके जाएं और फॉलो करें सोशल डिस्टेंसिंग। ये आप देख सकते हैं उनकी जो भी कंडीशंस हैं, ये तो नॉर्मल अब हो ही जाएंगी, तो आप इन सब चीज़ों को ध्यान रखिए। तीसरा क्वेश्चन सबसे इम्पोर्टेंट कि कईयों का तो अभी तक ये लिखा आ रहा है कि पुलिस वेरिफिकेशन ही नहीं हुआ है। देखिए, पुलिस वेरिफिकेशन जिनका नहीं हुआ, हो सकता है थोड़ा टाइम और लग जाए, क्योंकि पुलिस वेरिफिकेशन को लेकर अभी भी प्रोसेस चल रहे हैं और इस टाइम कोविड 19 की सिचुएशन को लेकर पुलिस वेरिफिकेशन नहीं हो पा रहे हैं। कुछ जिनके रह गए थे उनके शायद अब ओपन होने के बाद ही होंगे। अभी कोई चांस ऐसा नहीं है कि कोविड 19 में ही आपका पुलिस वेरिफिकेशन होगा, कोविड 19 के बाद ही पुलिस वेरिफिकेशन होगा। और सबसे बड़ी बात है, जिनका अपॉइंटमेंट क्लियर हो चुका है उनका पुलिस वेरिफिकेशन का कोई चक्कर नहीं है, वो हो जाएगा थोड़ा टाइम तक, लेकिन हो जाएगा। और सब दूसरा क्वेश्चन ये कि जिनका पुलिस वेरिफिकेशन हो गया है और फिर भी स्टेटस अपडेट नहीं हुआ, तो उसके लिए मैं कहना चाहूँगी, ये क्वेश्चन का आंसर मैंने पहले भी दिया था, मैं फिर दोबारा इस क्वेश्चन का आंसर देना चाह रही हूँ कि पासपोर्ट को जब भी उनका वहाँ पे डिटेल अपडेट होती है उसमें काफ़ी टाइम लगता है, या कई बार ऐसा होता है कि वो वहाँ अपडेट नहीं हो पाती, महीना महीना भी इस बात को लग जाता है, एक महीना दो महीना थर्टी टू सिक्सटी डेज़ भी लग जाते हैं। तो इस बात को लेकर आप टेंशन मत लीजिए, आपका पासपोर्ट आपके घर आ जाएगा, अभी नहीं तो थोड़े टाइम तक, क्योंकि इस टाइम कोविड 19 की सिचुएशन को लेकर चीज़ें थोड़ी सी और ज़्यादा एक्सटेंड की जा रही हैं, क्योंकि गवर्नमेंट के पास सर्विसेज के लिए उतने पर्सन नहीं हैं और आप देख पा रहे हैं कि ये सिचुएशन इतनी क्रिटिकल है इस टाइम पे कि वो सर्विस अपनी ओपन नहीं कर पा रहे हैं। तो पासपोर्ट से रिलेटेड अगर आपकी और भी कोई क्वेरीज हैं और भी कोई क्वेश्चंस हैं तो मैं उन सारे क्वेश्चंस के आंसर इसमें वैसे ले चुकी हूँ। अगर इसके अलावा भी कोई आंसर है आपका, हाँ इसमें एक क्वेश्चन और भी पूछा गया कि उनका लॉगिन चेंज कैसे हो गया। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगी, पासपोर्ट सेवा का जो लॉगिन का पासवर्ड होता है वो सिर्फ दो महीने तक ही वैलिड होता है। टू मंथ्स के बाद आपका पासवर्ड चेंज हो जाता है, उसके बाद आपको खुद से ही अपना पासवर्ड रीसेट करके करना होता है। ऐसे में ऐसा कुछ नहीं है कि आपका पासवर्ड किसी ने चेंज कर दिया है। कुछ लोगों की क्वेरीज आई थी कि हम अपना यूज़र लॉगिन नहीं कर पा रहे, तो ये यूज़र लॉगिन इसलिए नहीं हो पा रहा क्योंकि ये इनकी अपनी एक कंडीशन है कि टू टू थ्री मंथ्स तक ही इनका जो है रहता है, उसके बाद आपको पासवर्ड खुद चेंज करना होता है। तो वो आपके पास रीसेट के लिए आ जाएगा तो आप चेंज कर लीजिएगा, उसमें ऐसा कुछ वो नहीं है कि आपको कोई दिक्कत आएगी। तो शायद मेरी आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर दे चुकी हूँ। अगर उसके बाद भी आपके कोई क्वेश्चंस रह गए हैं पासपोर्ट से रिलेटेड और भी कोई आपकी क्वेरीज हैं तो आप मुझे कमेंट बिलो कर दें, मैं चेक करके आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, क्योंकि एक एक करके सबको रिप्लाई करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि उसमें टू टू या थ्री लाइंस में मैं कवर करके नहीं बता सकती, इसलिए मैंने ये एक वीडियो बना दिया। जिन जिन की जो क्वेरीज हैं वो इस वीडियो में हो सकता है सोल्व हो चुकी होंगी। सो, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक कीजिए, thank you, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।